Hello friends, my name is Vimlesh. VCC English Masala में आपका स्वागत है। बिन सीखे रहा न जाए। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Habitual of Part-2 की। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक हमारा पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो ज़रूर देख लें, जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियरिटी हो सके। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। फ्रेंड्स, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर है is M R या was were plus subject plus not plus habitual of plus verb ING form plus object. Friends, यदि वाक्य हमारा WH type questions का है तो हमें इसी स्ट्रक्चर में क्वेश्चन वर्ड को सबसे पहले लिखना है, बाकी की चीज़ें हमारी एज it is रहेंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, हमारा पहला एग्जाम्पल है, क्या तुम्हें लिखने की आदत है? इसकी इंग्लिश होगी are you habitual of writing. Next example is, तुम्हें लिखने की आदत क्यों नहीं है? फ्रेंड्स, हमारा ये वाक्य WH type questions का है, इसीलिए हम क्वेश्चन वर्ड को वाक्य में सबसे पहले रखेंगे। फ्रेंड्स, इस वाक्य का ट्रांसलेशन होगा why are you not habitual of writing. हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है, क्या राम को झूठ बोलने की आदत थी? इसकी इंग्लिश होगी was Ram habitual of telling a lie. Next example is, Ram को झूठ बोलने की आदत क्यों नहीं थी? English is why was Ram not habitual of telling a lie. Friends, आशा करता हूं कि आपको हमारा Part-2 भी समझ में आया होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thanks for watching.